आज हम सौधी अरब के सबसे प्रभावशाली नेता, क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान, जिसे आमतौर पर मबियेस के नाम से जाना जाता है की जिन्दगी पर चर्चा करेंगे। इसमें कई बिवाद और चुनोतिया भी शामिल हैं। सौधी अरब के राजा सल्मान बिन अब्दुलजीज अलसौद और फैदा बिंट फालाह अल हिथलैन के पुत्र हैं। उनके छोटे उम्र से ही सौधी अरब के शास्किय कामकाज के साथ संपर्क में आने का मौका मिला। उन्होंने अपनी शिक्षा सौधी अरब में ही पूरी की और रियाद की किन साउध यूनिवर्सिटी से कानून में डिगरी प्राप्त की जहां उन्होंने अपनी कक्षा में दूसरे स्थान पर सनातक की डिगरी हासिल की। मभियस की राजनीतिक शेत्र में प्रवेश की शुरुवात छोटी उम्र में ही हुई जब उन्होंने अपने पिता के विशेष सलाकार के रूप में काम किया जब राजा सल्मान रियाद के गवर्नर थे। इस अनुभव ने उन्हें शासन और कूटनीती की जटिलताओं को समझने में मदद की। जैसे जैसे उनके पिता की सत्ता बढ़ी, मभियस ने भी सरकारी जिम्मेदारिया संभालनी शुरू की। 2015 में जब राजा सल्मान ने सत्ता संभाली मुहम्मद बिन सल्मान को रक्षा मंतरी के रूप में नियुक्त किया गया, जिससे वे दुनिया के सबसे कम उम्र के रक्षा मंतरियों में से एक बने। उनका तेजी से उभार जारी रहा और 2017 में उन्हें क्राउन प्रिंस के रूप में नामित किया गया, जिससे वे अगले राजगदी के उम्मीदवार बन गए। क्राउन प्रिंस के रूप में मभियस सउदी अरब के प्रभावी शासक बन गए हैं, देश की नीती, अर्थव्यवस्था और सामाजिक सुधारों के प्रमुख पहलूँ की देखरेख कर रहे हैं। मभियस का सबसे महत्वाकांख्षी उपक्रम विजन 2030 इंच है, जो सउदी अरब की अर्थव्यवस्था को तेल पर निर्भरता कम करने और परियतन, मनोरंजन और प्राध्योगी की जैसे अन्यक्षेत्रों में विविधता लाने के लिए एक रणनीतिक धाचा है। विजन 2030 इंच के तहट, मभियस ने कई प्रमुख परियोजनाओं की शुरुवात की है, जिसमें नियोम एक 500 बिलियन डॉलर का मेगा सिटी शामिल है, जो नवाचार और स्थिर्ता का हब बनने का लक्ष है। उन्होंने विदेशी निवेश को आकरशित करने और सौधी अरब के भीतर उध्यमिता को प्रोचसाहित करने के। लिये भी काम किया है। मभियस ने कई सामाजिक सुधार भी किये हैं, जिन्हें प्रशंसा और आलोचना दोनों मिली हैं। विशेश रूप से उन्होंने महिलाओं के ड्राइविन पर प्रतिबंध को हटा दिया, जो एक महत्वपूर्ण निर्नय था, और सौधी अरब में महिलाओं के अधिकारों में सुधार के एक व्यापक प्रयास का हिस्सा था। उन्होंने मनोरंजन विकल्पों को भी बढ़ाया, जैसे की संगीत, कार्यक्रम, सिनेमा और खेल इवेंट्स जो पहले प्रतिबंधित थे। ये परिवर्तन सौधी समाज को आधुनिक बनाने के उनके द्रिष्टिकोन का हिस्सा है, जबकि देश की पारमपरिक मूल्यों को बनाय रखा गया है। हाला कि सौधी अरब को आधुनिक बनाने के उनके प्रयास बिना विवादों के नहीं रहे हैं। यमन में सौधी नेत्रित्व वाले हस्तक शेप की उनकी भूमिका को मानवतावादी संकट के कारण व्यापक रूप से आलोचना मिली है। इसके अलावा पत्रकार जमाल खशोगी की हत्या दो हजार अठारह में, जिसे खुफिया एजंसियों ने मबियेस से जोडा, ने वैश्विक आकरोश को जन्म दिया और उनकी अंतरराश्ट्रिय छवी को धूमिल किया। इन घटनाओं ने उनकी नेत्रित्व शैली पर बढ़ती नजरों को जन्म दिया है, जिसे अक्सर तानाशाही के रूप में वर्नित किया जाता है। मुहम्मद बिन सल्मान की शादी प्रिंसिस सारा बिंट मशूर बिन अब्दुलजीज अल सौद से हुई है और उनके कई बच्चे हैं। जबकि वे वैश्विक मंच पर एक प्रमुख धूमिका निभाते हैं, मबियस अपनी व्यक्तिगत जिन्दगी को अपेक्शाकृत निजी रखना पसंद करते हैं। उनके परिवार के संबंध सौदी अरब की राजसी परमपराओं में गहराई से जुड़े हुए हैं, और उन्हें देश की विरासत के संरक्षक के रूप में देखा जाता है, जबकि वे बिना पूर्व देखे हुए परिवर्तन को आगे बढ़ा रही हैं। क्राउम प्रिंस के रूप में मभिये सौदी अरब के भविश्य को दशकों तक आकार देने की स्थिती में हैं। उनका महत्वा कांक्षी विजन 2030 इंच योजना, साथ ही अर्थव्यवस्था और समाज में सुधार की उनकी कोशिशें, उनकी विरासत को परिभाशित करेंगी। हालां की जो चुनौतिया वे घरेलू और अंतरराश्ट्रिय स्तर पर सामना कर रहे हैं, वे भी यह तै करने में महत्वपून भूमिका निभाएंगी की उनके नेत्रित्व को कैसे याद किया जाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, मुहम्मद बिन सल्मान की युवा प्रिंस से सुधी अरब के क्राउन प्रिंस बनने की यात्रा, महत्वा कांक्षा, शक्ती और परिवर्तन की कहानी है। चाहे उनकी सुधारों के लिए सराहा जाए या उनके विवादित निर्नयों के लिए आलोचना की जाए, मभियेस का सुधी अरब और दुनिया पर प्रभाव नकारात्मक नहीं किया जा सकता। अगर आपको यह विडियो जानकारी पूर्ण लगा, तो कृप्या लाइक बटन दबाएं, दूसरों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकिया। प्रभावशाली व्यक्तियों की और भी गहराई से जीवनी देख सकें। हमें टिपपणियों में बताएं कि आप अगले किस नेता या व्यक्तित्व को देखना चाहेंगे। तब तक सूचित और जिग्यासू बने रहें।